तो हेलो गाइस अस्सलाम अलेकुम और रहमत अल्लाह ओवरकात हूँ तो आसा करता हूँ आप सभी लोग सही होंगे तो फाइनली आज मैं लेके आया हूँ टोयटा की कैमोरी है 2020 का मोडल है तो मैं इसका आज डैसबोट खुलने जा रहा हूँ डैसबोट क्यों खुलने जा र सबसे बाइस ची आख और एक साइड से कुलिंग आख रही है इस साइट से भी आ के सपक हाँ यह ही लेकिनद से कम आ रहे आ रही है लेकिन इस बज़े रह support से यह ज़य किया टो चेक टेर के पास अधाल यहाए। कब निकला इब आपोरेटर क्वाइल और एक्सिंशन वाल इसमें नया डालेंगे तो एब आपोरेटर और एक्सिंशन वाल डालके इंसाल़ा सिस्टम कम पुलीट हो जाएगा तो इसकी इसान गयरेगा छुट Para पड़ेगा और तो एधिर्य दिए खोलता हूं यह स्टेरिंग एर बैग वोगएरे सब खोलना पड़ेगा मेरे को देख पार हैं आप गाड़ी यह सब छुट्टा मेरे को खोलना पड़ेगा तो सबसे पहले बाहर भी दिखा देता हूं हुआ है यह से तो आपको कुलिंग का याथ क्योंकि मेरे पास थर्मामेंटर नहीं हो तो मैं आपको दिखाओ तो मैं आपको बता रहा हूं कि एक सैट से कुलिंग होड़ी होड़ी है अ प scenario में से ना के बराबर कुलिंग होड़ी और एक साइट से ज्यादा कुलिंग होड़ी तो लोगों का सवाल दा के गैस कम है तो गैस मैंने लेवल किया तो भी नहीं हो रहा है तो चलू सबसे पहले बहार दिखा देता हूं इसका कॉंप्रेसर सुमक्पिंग को सब बना रहा वरोबर क्यांकर रहीं कीवरो स्टा तो दिखने सानट कर रहा हूं कि इसका ब्रोर्द में मसला है इस वजह से पुल्द कांड़र के लिए अन-दर से स्टा रहा हूं तो चलो फिर और दे चलीक के थ synthnsinn बैटरी की वाइर निकाल देता हुं फिर अग्या आपको भीखाता हूँ क्या-क्या खुलना पढर रहा है आपने को तो finally बैटरी की वाइर निकाल दिया हुँ तो सबसे पहले तो आपको भी पता होगो कि जारी का डेजबूट खुलने से से पहले policy form अपने को खोलना पढ़ेगा कशल में साथ इसको दसना मव दिया हुआ है त्रस और हुआ है इसमें तो कुछ है नहीं ही लए कि ओन्सवाइब होस्कRI निकल जाएगा क्यों देख्ष seulement कि आ कि एक खिएगा तो यह फैनल यह निकल चुका इसमें एक सॉकिट है तो यह निकल चुका तो ऐसे मैं वीडियो बनाऊंगा तो बहुत लंबी हो जाएगी उसके बाद यह वाला फाइबर खुलेगा तो यह सब खुलता हूँ खुल के फिर मैं अगे आपको दिखाता हूँ फोर आफ एले फर्स्ट का सिस्टम आपको बता देता हूँ कि यह फाइबर तो इधर से खुलेगा इसको इधर कटाऊंगा खुल जाएगा उसके बाद पॉंसल बॉक्स निकल जाएगा अपना इसके बाद टेप हो गए रहे निकलेगा तो धीर धीर निकालता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको फाइनली यह वाला फाइबर भी अपने को खीचे खीचते हैं तो निकल जा र रहेंगा और यह वाला फाइबर निकलना प्रेगा अपने को अब यह भी निकल चुका यह लाइटर दिया है इसमें लाइटर का है साथ हां लाइटर का है यह लाइटर का चार्ज होगा रकनने का उसके बाद यह निकल जाएगा अपना तो चलो फाइनली इसको मैं निकालत फिर अग्या आपको दिखाता हूं, फाइनली उदर का सब तो खुल गिया, अब यह वाला इसको, यहां से माइनस इसको डार से, इसको उपर ले देने का, यह उपर आ जाएगा, तो पहले इसको निकालेंगे, फिर नीचे वाले को निकालेंगे, तो इसको निकाल देता हूं, फिर अग्या आपको देखा तो हाई गाइस मैं यह पहले इसको खोला नहीं था वापस से मेरे को बैटरी की वाय लगानी पड़ी क्यूंकि यह तो ना तो नीट्रल एंड पे आएगा पी के पी के उपर रखेंगे तो यह गियर पे और सिर्फ गियर चेंज होगा नहीं तो इस आए एक पार निकल चुका अब अपने पार्शामने एक यह गैश कुरू है और इसको यह भी रख दे या घृड़ से निकाल दे, यह क्यूकि यह जो रहती है नै इसका कपड़ा जो दिये है यह लेदर का कपड़ा जो है यह पड़ोपर तरीके से फिक्स रहता है इसको आप निकालेंगे तो दूसरी बार जूरता नहीं है तो इसको यहीं फिक्स कर दे रहन दे इसको छेरखानी ना करें तो चलो फिर वह सब मैं खुलता हूं और बैटरी की वायर वापस स कजक के लिए प्रतता हों इसको अधकर इसको और यह पीछे थोरा ध्लीगे रिम लेंगे यह निकल जाएगा पीछे कुछ वैर भी नहीं वैर होगे रहे दिया हुआ नहीं रहता है तो चलो फिर सबसे पहले एरवेग की लॉक निकाल के दिखा देता हूं इसका एरवेग ने लॉक काईसा दिया हुआ रहता है यह देख लिएन से कैंगी है वे एक वायरौत होगता है मतलब एक लॉक रहता है उसको आप मायनिस उसको डाऊल मायनिस इसको डाऊल से यह ऐसा अंदर डालेंगे ऐग का वे गुच्ट्ट्थ एक वायर दिखेगा आपको इसको आप ऐसे डालने के बाद इसको आप ऐसे दबाएंगे जम नहीं रहा अपने को निकल गया अब वो इसी इस तरीके से यहां एक लॉक दिखा रहे तो चलो इसको मैं खोल लेता हूं फिर लॉक दिखाते था हूं इसके बाद और एक लॉक इधर रहेंगा यह तो इजी लॉक दिया है इधर से आपको साप साप दिखेगा तो चलो फाइनली फूल निकाल देता हूं फिर बाद में आपको लॉक दिखा देता हूं ताकर समझ में आजाए आपको तो फाइनली तीनो लोग कॉल दिया हूँ इसको तीन लोग दिया है और यह अपना निकल गया तीन लोग कुंसा कुंसा है वो दिखा देता हूँ एक ये रही एक ये दो और एक नीचे साइड रहेगा तीन तो आपका जो ये वाला लोग तो एजीली निकल जाता है बकि ये द फोल दिर कहा देता हूं कि यह ही तीन होभा है तो तीन होभेश ल APP निकल गया है तो वीक्षर निकल गया चलो फिर फाइनलियर सब एरभे करे निकलता हूं फिल आगे नेक्स्ट स्टेप पर यह सब चीजे खोलना है यह पूरा खोलता हूं यह सब धिरे-धिरे मीटर ओगड़े खोलता हूं फिर अग्या आपको दिखाता हूं यह फीज बॉक्स तो ऐसी खोलोगे तो निकल जाएगा यह वाला यह निकाल करके नीचे का तो चलो यह सब फिर खोलता हूं यह खोलना इजी है एक श्कूइए कर दिया है और उसके बाद कवर ओगड़े निकलता हूं में मारते नहीं और आपको बैठाने टाइम भी प्रावम नहीं तो चलो फिर अगये दिखाता हूं तो फिर आपको प्रॉलता हूं प्रिछे का निकल गया यह पैनल इदर का भी खूल दिया हूं यह रही यह कीचेंगे निकल जाएगा उसके बाद यह रही इसका दो इस खुरू नहीं किलीप दिया है दोनों किलीप खुलने के बाद इसलिए बाहर आ जाएगा यहां एक सोकिट रहेगी मेटर ट्रीप करने वाली तो यह भी तो अपना निकल गया सोकिट एक हाथ से जम नहीं रहा अपने का चलो यह भी निकल गया इसए आफ ओसे होतो में अपने को मीटर में दिया है किस्क्रू यहां पर और यह यह जहां पर और जिल यह निकालना है यह वुश्यार पाइनल कि प्रमियंचरू रहो निकालने से पहले ही यह वाला फैवर निकालना पड़ेगा फिर टेप निकलेगा तो चलो ये मैं निकालता हूँ और निकालने का प्रोशेशिंग भी बता देता हूँ तो ज़रा मेरा एक हाथ से जमता नहीं है तो प्रोपर तरीगे से कोलने का सिस्टम तैयार कर लेता हूँ फिर आगी आपको दिखाता हूँ पहले मेडर खोल देता हूँ फिर आगर दिखाता हूँ टो मेडर अपना फाइनल इंरी खुल चुका अब मेरे को चलो टेप का यह पता देता हूँ प्रोशेश्चिंग सबसे Arcaneill खुलेगा यह खुल गया उसके बाद यह कंट्रोल पैनल के साथ आएगा यह वाला पैनल लॉक में रहते हैं सकते हैं इसमें 200 कीट है एक यह वाली और एक यह वाली दो साथ ही आजाहे तो बेटर रहेगा लेकिन साथ में आया नहीं तो चलो यह दो दसनमर खुलके टेप निकलता हूं फिर उसके बाद अग्या आपको दिखाता हूं क्या खुलना पड़ेगा यह निकाल दूंगा यह सोखिट हो एक निकालूं तो भी चलेगा ना निकाल दू निकालना पड़े तो निकाल दू नहीं तो कोई बात नहीं तो चलो टेप खोल के फाइनली मैं फिर आगे आगे आपको दिखाता हूँ तो अपना फाइनली टेप भी कुल चुका अब अपने को खोलना है डैजबूर्ट की बॉल्ट दस नमबर ये कि कि दस नमबर ये कर वसके बाद दस नम रेक्या दिया ढिए एक है इसके बाद ये एक लॉअ fifteen इसके उक कर दो दू lot पहु करड़े को एज और का ऒहा दीया है कैया नहीं उसके बाद यह वाला शाइट पैनल इसको एसे खोल देने का इसको इधर का भी ऐसी खोल देने का इसको इसली निकल जाएगा अपनो इसके बाद यहां स्पीकर रहेगा इस पीकर की वायर तो चलो फिर बाकी सब खोलता हूं फिर अग्य दिखाता हूं तो फाइणली है यह वाला पुपपर इसकुलने के बाद इस पीकर रहेगी और यह वाला फाइबर भी खोल देने का क्योंकि यह सब्भीश रहती है तो सेम प्रोसेस का भी रहेगा तो इसे खोलना है अपने को तो चलो बाकी का खोलता हूँ फिर आग्गे आपको दिखाता हूँ तो गाइस फाइनली इदर का सब कुछ खोल दिया हूँ इदर एक किलीब भी रहती है इस पिकर रहता है उसके बाद यह Sunroof sensor रहता है, और यह 10 नमबर सब खोल दिया हूं, अब मेरे को उस साइट जाने का है, उस साइट का सब खोलना है, फिर मैं आद के दिखाता हूं, उस साइट भी क्या-क्या कोलना पड़ रहा है, तो चलो फिर उस साइट चलते हैं, तो गाइस, फाइनली इस साइट आ किलिप रहेगी, यह वाली किलिप, इसके अंदर है, केबल के अंदर, इसके बाद आपका यह लो बॉक्स का पूरा जो setup खोल देंगे ना, तो अंदर चे आपको दिख जाएगा कि क्या-क्या खोलना पड़ेगा आपने को, तो चलो यह भी खोल देता हूं, और वह भी खोल क्यों नहीं हिलना है, क्योंकि अपना एक चीज़ कोलना बाद की है अभी, यह जो airbag का देख रहे हैं, बाहर है नमबर, एक यह दो, यह दोनों खोलेंगे, तो फिर डैसबोड प्रॉपर बाहर आएगा, इसका socket है, तो यह सब socket निकालना पड़ेगा, किलिप, यह wire को अंद पैटरोल गाडियां है, इस वह से मैं पैटरोल या डीजल नहीं बोलता हूँ, कोई गारी में बायचान सब्सक्राइब या डीजल गाड़ी रहेगी, तो मैं उसमें आपको बता दूँगा, और बागी मोडल होगरे तो बोलता ही हूँ आपको, तो चलो फिर फाइनल यह सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हैं, तो फिर वीडियो बना के मतलब नहीं, क्योंकि आपको भी चाहिए कि आपको सब्सक्राइब कॉमेंड करें, ताके मुझे जो मेरे अंदर जो फिल हो, ताके नहीं इंट्रेस्ट वीडियो बनाने की नेक्स्ट वीडियो जो बनाओ, तो उस वीडियो बनाने में इंट्रेस्ट आए मेरे को ना के ऐसा कि आप कुछ सब्सक्राइब भी नहीं कोई reply नहीं कोई views भी नहीं आए तो फिर मतलब नहीं वीडियो बना करके क्योंकि मुझे ऐसा लगएगा कि मैं वीडियो बना करके तो आपका फर्ज जो बनता है आपकर है तो चलो फिर मैं आगे इसका ये दुनों एर बैक खोल करके फिर अग्गे मैं आपको दिखाता हूं तो चलो फिर खोलने के बाद मिलते हैं तो गाइस पुड़ी तरीके से डेजबूट खुल चुका है और एक चीज में हां तो यह विंद्सिल ग्लास के ओपर जो एर आती है यह वाला फ्लैप खोलने की जरूरत थी नहीं अपने को बस खोले क्यूंग क्योंकि यह वाला सौकेट निकालने के लिए वहां से हाथ तो जाता नहीं बाद में कोई को गाड़ी में हाथ डालके इधर से निकालना पड़ता है लेकिन बड़ यह वाला गाड़ी में आपने को जगह मिला उदर तो आपने निकाल दिये तो चलो फिर बाकी इसको निकालता हूं मैं पुरा डेजबूर्ट निकल चु चलने के लिए सब वारणिक आई यह मेरे को सेट अब खोलना पड़ेगा यह निकलता इसके वेसे नहीं अकंडी क्योंकि देख पार है क्लमोड खुले के बादी यह सब चीज दीख रहा है कि कुँंसा कुंसा बोल्ट अंदर से दीया है कि दर किदर इदर से दीया है देख पार है अपना के लिए पूड़ा तो चलो फिर एंगल खोलने की जुगार में लग जाते हैं अपने एंगल कहां कहां से क्या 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 खोलना पड़ेगा वो सब चीजे मैं बता रहा हूं आपको कि नीचे दिया रहेंगा यह मेरे को यहां कट करके इसको अलग करना पड़ेगा तो चलो फिर यह नीचे वाला कुलता हूं यह कट करके फिर इधर का वायरिंग कौनसा कौनसा निकालना पड़ेगा यह सब वायरिंग निकालना पड़ेगा आपने को इधर की वह जो आपको दिखाता हूं, हेलो गैज, फाइनली, अंदर से सब खोल दिया हूं, स्टेरिंग की पूरा जो सेट अप है, इसको नीके रख दिया हूं, यहां से खोल के छुट्टा करके, क्योंकि आपने को निकालने में इजी भी पढ़े ताके, ज्यादा वजन ना हो, इधर का बा नंडर तra, वो भी अलग कर दिया हूं, यह तर का भी खोल दिया हूं, यह वायरिंग जो है, इसको अलग कर दिया हूं, यहां से इसको बीच में से कट करके इसको अलग कर दिया हूं, तक यह अंदर का सेट अपूड आप興します, लाख को युज एज भी खोलने को मिलें, वाग बाहर चलते हैं बाहर चलके फिर मैं अग्गे आपको दिखाता हूं तो फाइनली अपने बाहर आ चुके यह देख पार है 14 नंबर वाइपर ब्लेड में दिया है और यह के रही दोनों वाइपर ब्लेड को खोलना पड़ेगा कॉल पैनल कोलने के लिए निकल गया है यह यह भी निकल चुका अपना तो यह सब सामान निकाल लेते हैं फिर उसको बाद कॉल पैनल इसली निकल जाएगा अपना एक दो क्लीब दिया रहेंगा एक कलीब इधर है तो यह किलीब निकाल के खूल पैनल निकाल के पिर अग्या आपको दिखा तो हुआ हो तो यह यह कल पैनल जब आप खोलेंगे ना तो यह इसमें चिपका हुआ रहता है यह पिकल उसका लॉक यह जो पट्टी में यह वाली जो लॉक रहती है ना यह कुड़ा दबा हुआ रहता है इसमें फिक्स रहता है तो आप इसको उपर खीचेंगे फिर बाहर में कि बाद में सामने खीचेंगे तभी निकले गाए तो चलो अपना फाइनली पूरा निकल चुका तो बोल्ट दिखा देता हूँ कुणसा कुणसा बोल्ट दिया है यहाँ पे रहेंगा यहाँ पे दिया है बोल्ट वो कोटिंग दिया है तो चलो फिर मैं इसका कोटिंग निकाल करके फिर बाद में लिखाता हूँ आपको तो गाइस फाइनली यह रही एक बोल्ट यह और एक वहाँ बोल्ट और एक जो बोल्ट है यह वाली जो खुला हुआ होल लिख रहा है तीन बोल्ट टोटल मेरे को खुलना पड़ा दो कॉल पैनल के अंदर से और एक नीचे से तो अपना अंदर जो है डैस बोल्ट शोरी एंगल बाहर आ जाना चाहिए चलो फिर अंदर जाके आपको दिखाता हूँ मैं तो गाइस फाइनली बाहर से अपना हेटर का पाइप भी खुल दिया हूँ और कुलिंग कोईल का भी जॉइंट खुल दिया हूँ सब देख पार हैं तो सब खुल चुग है बाहर से अपने को और कुछ खुलने की ज़रूरत तो नहीं है तो चलो फिर अंदर आपको मैं दिखाता हूँ अंदर क्या-क्या खुला गए अपना तो अंदर भी सब खुल दिया गया है जितना भी खुलने का था अपने को अपने करने वाले क्या है कि इसको क्लाइमेट कंट्रोल लिनीड जो है ने उसके साथ निकालने वाले हैं एंग दो बांट्रोल उनेट के साथ नीकलता है या नहीं नीकलता था तो बाकी सब मेरा खुल चुका है खोला क्या क्या हों मैं सब पहले आपको बता चुका हूं दक फिरका जो खुलना बाकी बाद में भी तो चलो फिर इसको निकाल के देखता हूं निकलता है क्या नहीं तो हील रही है पर देखता हूं और कुछ अर्चंड करता है मेरे खैल से निकल जाना चाहिए तो चलो अपने निकालते हैं फिर अग्या मैं आपको दिखाता हूं तो वाइस फाइनली देख रहे हैं पुड़ा बाहर आ गया है तो सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको यह बता देता हूं कि इसको इसके सांत मेरे को निकालने का एक ही रीजन है क्योंकि अगर क्लामेट कंट्रोल उनिट के सांत अगर नहीं निकालते ना तो यह जो वायर निकालता हूं फिर अगया आपको दिखाता हूं तो फाइनली पुड़ी गाड़ी नंगी हो चुक है यह यहनु निकाल चुक है है क्लामेट कंट्रोल इनिट और एंगल के सांत आ है यह रहेगी हैर है इसका इपापरेटर को आ तो अब यहां आकर कि हम इसको हैंगल को प्रण्ट्रोल को अलग करेंगे फिर अग्य मैं आपको दिखाऊंगा तो चलो फिर आपके खोलता हूं फिर अग्य दिखाता हूं तो फाइनली गाइज यह बॉड़ी यहां से निकाल के इसको बिलोर का निकाल दिया हूं और एबापरेटर कोईल खोल दिया अपन तो खोल के फिर दिखाता हूं मैं आपको आगया है तो हेलो फाइनली यह अपन खोल दिये हैं इसको तो आपको वहां से तो समझ में नहीं आएगा देकिन मैं इसका चेक करने का ट्रीक एक बता देता हूं आपको आप इधर से डिस्चाज वाले लाइन से यानि डिस्चाज से सोरी मतल से जो करता है कि फेल मैं यहां तो उसमें आप हवा मार के देखिए स से मौह मार किया एकर प्रेशर मारें थो पुड़ा वस्रीज्य आना चाहिए अपके मुह में प्रेशर नहीं बनना Qué connectivity अना चाहरा कि अबर इसमें हवा फुल प्रेशर से मुह से मारेंगे न तो अंदर कोई भी आवाज नहीं आना चाहिए जैसे कुछ अटका हुआ हो या फिर ऑईल वगरे जाएगा तो घर-घर-घर-घर की आवाज आएगा वो चीज़ा आवाज नहीं आनी चाहिए तो मैं इसमें प्रेश कोईल कैसा दिख रहा है तो तो फाइनली यह वादा नया वादा कुलिम कोईल है अपना है यानि इब आपरेटर कोईल तो इसमें आप भी हावा मार के देखेंगा मुझ से यहां से लिच्चाज वाले राइन से यानि लिक्टूड आले फॉर्म जो इंटर करता है यहां से पहले वाला जो अपना पुराना वाला था उसमें बहुत प्रेशर मानने के बाद ही यह होता तो चलो फिर मैं इसको फिटिंग करता हूं फिर अग्ये दिखाता हूं और मैं क्लायमेट कंट्रोल उनिट इससे अलग इसके वह से नहीं किया क्योंकि अलग करने के लिए जाओ होंगा बोट टाइम लग जाएगा उसे अच्छा अपना इधर ही काम हो जाएगा तो चलो फिर फाइनली फिटिंग करता हूं फिर अग्या आपको दिखाता हूं तो गाइस फाइनली पूरा फिर फिट हो चुका देख पार है पुरानी वाली कोईल इदर है नहीं वाली कोईल फिटिंग कर दिया एक संथिंग वाल के साथ तो देख लिजी आप सब प्रोपर्फेट हो गया तो चलो अब इसको मैं गारी में डालता हूं फिर आग्ये दिखाता हूं मैं वाइरिंग कुछ नहीं निकाला था एंगल वागरे कुछ नहीं निकाला था बाकी सब वही फिटिंग है मेरा से पीछे का कवर खोलाता यह वाला तो चलो फिर गाड़ी में फिटिंग करता हूं फिर अग्गे आपको मैं दिखाता हूं फाइनली एंगल लगा दिया हूं क्लामेट कंट्रोल यूनिट के साथ लग चुक है अपना देख पार है जैसा जैसा खोला था सब उससे ही फिट हो गया है देख लीजिए आप तो एक बात मैं आपको यह भी बता देता हूं कि आपके दिमाग में यह भी सवाल आता होगा कि क्लामेट कंट्रोल यूनिट के साथ यानि पुरा अखंडी आ सकता था हां यह अखंडी भी आया जाएगा कोई प्रॉलम नहीं है यह किन मैं जो यह खोला हूं ना सिंगल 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 तो इसलिए खोला हूं ताकि चीजें आपको और दी अच्छी तरीके से समझ में आए बस बाकी और कुछ नहीं अखंडी भी खुल जाता है लेकिन बस मैं मेरे को थोड़ा आज क्या हो गया कि डीपली थोड़ा कुछ बताने का था इस वह से चुट्टा चुट्टा खोला और आप अगर इसको अखंडी खोलना चाहेंगे एंगल के साथ डैस बोड तो बाहर आ यह सांगा अगर जितना भी खोला गया था सब यप देशीव जंडी नहीं तो चलो अब मेरे को करना किया अब डैस बोड डालना है तो चलो फिर मैं डैस बोड डालता हूं इसमें फिर आग्गे आपको दिखाता हूं तो लगा इस कि फैनली डैस बोड मैं डाल दिया हूं तो चलो फिर सब फिटिंग करते हैं फिर आग्य मैं आपको दीखाता हूं तो मैं यो सब फिट कर दिया उँ तो मेलने को सटेरिंग मीटर हो गए तो फाइनली एक स्वीच के बारे में मैं आपको बता देता हूं क्यूंकि कभी भी आप सकते हैं इदर तो यह जो है ना यह गियर पी एन पी पे रखेंगे ना तो इसको न्यूट्रल पे या फिर दीफे लाना या आर पे लाना बहुत मुस्किल हो जाता है नहीं ला सकते हैं इसको जब तक के बैटरी वाय नहीं लगाएंगे देख पार है यह स्वीच प्रेस कर रहा हूं तो नहीं आ रहा है यहां कलज भी दबाएंगे आप यह स्वीच नहीं आएगा लेकिन इसमें एक स्वीच दिया हुआ रहता है जो कि वह स्वीच दिखा दे रहा हूं मैं आप आपको यह वाला इसको आप प्रेस करेंगे और इसको दबा करके यह shift हो जाता है हेहां से तो यह चीज मैं आपको बता दिया अब यहां से आप इसको चेंज कर सकते हैं और एक बड़ फिर पी पे ले देंगे तो फिर वापस से नब मैं फाइनली पीट करता हूं, फिर अग्याए आपको दिखाता हूं, तो फाइनली अपना पूरी तरुट पूरी तरीके से फीट हो चुका है, सिर्फ अबने को स्टैरिंग यह लगाना बाकी है, स्टेरिंग एडलाइट का स्थिछ होpage है., सब लगाना बाकी है बाकी सब प्रोपर तरीके से फिट हो चुका है बाहर भी प्रोपर तरीके से फिट हो चुका है मैं ज़रा दिखा देता हूं आपको बाहर भी मैं सब फिटिंग कर दिया हूं हेटर का पाइप भी अपना लग चुका है अब मैं वेक्षिन में भी लगा चुका हूं इसको तो चलो फिर आप डारेक्ट गैस वगरे मार के डारेक्ट कुलिंग टेंपरेचर में आपको दिखाता हूं कुलिंग कैसा हो रहा है या अब मैं लुट भी चालू रहा हूं लोड भी चालू है अपना और कुलिंग टेंपरेचर में रवस्तों थर्मामेटर है नहीं जो मैं आपको दिखाता लेकिन कुलिंग इसमें भी जितना आ रहा है उतने भी इतना ही आ रहा है और बाकी प्रोपर तरीके से सब फिट हो सबसे पहले न को गया था आपक यह यह आपस मेरे पास आई मेरे पास क्यूं यह उण करकि नहीं अपने बात भी same problem आया तो इस वज़े से अपने पास गाड़ी आई तो मैं चेक किया तो इसका इब आपरेटर का मसला था और expansion wall का, expansion wall भी तो ठीक था लेकिन ज्यादा जो मसला पूर्फूल मसला जो था इसका इब आपरेटर कोईल में तो आपके साथ भी आपका भी काम करवाएंगे ना तो आपके साथ भी कभी ऐसा हो सकता है जरूरी नहीं है कि सब भी हम ऐसा सही काम हो गलत भी होता है तो सही भी होता है तो यही चीज़े आप एक बार जो काम करवाते हैं ना तो आपको समझ आनी चाहिए बस मेरा रीजन यही है कि यह सब चीज़ां आप समझे और बाकी कुछ नहीं तो चलिए फिर गाइज जब तक के लिए बाए बाए टेक कियर अल्ला हाफीज